Welcome my very very precious Scorpios. Scorpios, ये आपकी you versus them reading है, मतलब कि ये आपकी लव रीडिंग है। और इस रीडिंग में हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि आपके पर्सन जिन्हें आप पसंद करते हैं, जो पर्सन आपकी एनर्जी फील्ड में डोमिनेंट है या जिस पर्सन पे आप क्रश कर रहे हैं, वो पर्सन आपके लिए क्या फील करते हैं, क्या इमोशंस रखते हैं। और इस रीडिंग को हम you versus them के फॉर्मेट में करेंगे, मतलब कि हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आप इस पर्सन के लिए क्या फील करते हो, ओके। और आप दोनों की एनर्जीज मिलके किस रियलिटी को क्रिएट कर रही हैं। और क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है और जनरल रीडिंग का नेचर ऐसा होता है कि ज़रूरी नहीं है कि हर एक इंसान जो ये रीडिंग देख रहा है वो हर एक वर्ड से रिलेट करे, तो अपने ऊपर बस उतना ही लीजिएगा जो आपको समझ में आ रहा है कि yes this message is true for me, या फिर यस ये चीज़ uh, मैं रिलेट कर पा रही हूँ, you know. तो ऐसे खुद पे उतने ही मैसेजेस लें जितना आप रिलेट कर पा रहे हैं। और आपकी आ, आपकी जनवरी की लाइफ प्रिडिक्शन वाला वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ और आपकी जनवरी की लव रीडिंग मैं ऑलरेडी एक अपलोड कर चुकी हूँ और आपके ईयरली प्रिडिक्शंस के दोनों पार्ट्स मैं अपलोड कर चुकी हूँ। तो अगर आपने नहीं देखे हैं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी सो that आप देख सकते हैं। तो चलिए, सबसे पहले जो स्टार्टिंग के मैसेजेस होंगे वो फॉर श्योर मेन एनर्जीज होंगी, सबसे ज़्यादा डोमिनेंट एनर्जी होंगी आपकी और आपके पर्सन की, तो उस पर हम ज़्यादा फोकस करेंगे। और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे इस रीडिंग में वैसे वैसे हमें डीप में हम जा पाएंगे, you know deep messages या फिर सबकॉन्शियस के मैसेजेस आपके और आपके पर्सन के हम निकाल पाएंगे। तो I will try my best कि ज़्यादा से ज़्यादा you know information हम ले सकें इस रीडिंग में। तो पहला कार्ड मैजिशियन है आपके पर्सन की साइड से, थ्री ऑफ सॉर्ड्स है, सिक्स ऑफ सॉर्ड्स है और हैंगमैन है। ओके, आपकी साइड से the world है, एस ऑफ वांस है, किंग ऑफ पेंटिकल है और किंग ऑफ कप्स है। ओके, सो uh, सबसे पहले आपके पर्सन की साइड से जो मैसेज आया है वो मैजिशियन का आया है। और यहाँ पे मैजिशियन बता रहा है कि आपके मैजिशियन, क्योंकि मैजिशियन के आसपास के जो कार्ड्स हैं उससे पता चल रहा है कि आपके कनेक्शन में थोड़ा सा मैनिपुलेशन हुआ है स्कॉर्पियोस, because magician के साइड में थ्री ऑफ सॉर्ड्स है, उसके साइड में सिक्स ऑफ सॉर्ड्स है, उसके साइड में हैंगमैन है। तो इन this case magician ये बता रहा है कि आप दोनों ने एक दूसरे के साथ में कुछ मैनिपुलेशन हुआ है, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, कुछ कॉन्वर्जेशन हुई है, जिस कॉन्वर्जेशन ने थोड़ा सा ना आपके कनेक्शन में पेन क्रिएट किया है। और Um, देखिए, अगर आप क्रॉस वॉच कर रहे हैं तो हो सकता है ये आपका साइड हो और ये आपके पर्सन का साइड हो, तो आपको देखना पड़ेगा कि कौन सी एनर्जी से आप ज़्यादा रिलेट कर पा रहे हैं या फिर कौन सा साइड आपके पर्सन का है। क्योंकि मैंने you versus them करना इसीलिए छोड़ दिया था because कई बार एनर्जीज इंटरचेंज हो जाती है और आप लोग समझ नहीं पाते हैं। तो चलिए एनीवेज, यहाँ पे मैजिशियन है, मैजिशियन है और यहाँ पे थ्री ऑफ सॉर्ड्स है। थ्री ऑफ सॉर्ड्स सबसे पहले बता रहा है कि आपके पर्सन थोड़े से पेन में है अभी आपके और इनके कनेक्शन के कारण प्रोबेबली, बट अपनी लव लाइफ में ये किसी टाइप का पेन एक्सपीरियंस कर रहे हैं और आपके कनेक्शन में थोड़ा सा मैनिपुलेशन हुआ है। आपने कुछ इन्हें बोला है, इन्होंने कुछ आपको बोला है, आप लोगों ने बहुत सारे डिसीजंस दिमाग से लिए हैं अपने और एक दूसरे की शायद से फीलिंग्स को इग्नोर किया है। तो कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जो कि नहीं होनी चाहिए थी आप दोनों के बीच में, और उसके बाद यहाँ पे एक डिस्टेंस आया है। <coughs> आई एम सॉरी, यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे एक डिस्टेंस आया है आप दोनों के बीच में। तो देयर इज़ हाई चांसेस कि ये आप दोनों अभी नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो, या फिर देयर इज़ अ चांस कि एक मेंटल डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आ गया हो। और ये मेंटल डिस्टेंस आप दोनों की चालाकियों की वजह से हो सकता है या फिर किसी एक पर्सन की चालाकी की वजह से हो सकता है। मतलब कि क्योंकि किसी एक पर्सन ने ऑनेस्ट होना छोड़ दिया, क्योंकि एक पर्सन ने बहुत ही प्रैक्टिकल होना शुरू कर दिया, तो इसके कारण यहाँ पे आप दोनों के बीच में डिस्टेंस और ज़्यादा बढ़ गया है स्कॉर्पियोस। और ये मेंटल डिस्टेंस हो, हो सकता है या फिजिकल डिस्टेंस हो सकता है। और अभी आपके पर्सन the hangman experience कर रहे हैं। द हैंगमैन एक्सपीरियंस करना मतलब कि इनकी लव लाइफ स्टक है, मतलब आप दोनों का कनेक्शन स्टक है। आप दोनों के कनेक्शन में ऐसा लग रहा है कि कुछ भी नहीं हो रहा है अभी, तो everything is blank right now. ऐसा हो सकता है कि कुछ कॉन्फ्लिक्ट हुआ हो, कुछ प्रॉब्लम्स आई हो, उसके बाद आपने भी पेन को महसूस किया हो, इस पर्सन ने भी पेन को महसूस किया हो, उसके बाद इस पर्सन ने एक डिस्टेंस बना लिया या आप दोनों के बीच में डिस्टेंस बना लिया और अब आप लोगों का कनेक्शन स्टक हो गया है, फंस गया है कहीं पे। कुछ भी मूवमेंट बहुत ज़्यादा आपकी लव लाइफ में होता हुआ नहीं दिख रहा है। और um, ये um, आपके पर्सन इस पेन को बहुत ही डीपली एक्सपीरियंस कर रहे हैं। Do remember कि ये मेन एनर्जीज़ हैं आपके कनेक्शन की या फिर इस पर्सन की आपके लिए। जितना ज़्यादा हम अंदर जाएँगे इस रीडिंग में उतना ज़्यादा हमें और डिटेल्स मिलेंगी, बट ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। अभी आप दोनों के बीच में डिस्टेंस दिख रहा है और आपका कनेक्शन स्टक दिख रहा है और ये पर्सन कोई पेन को फील कर रहा है। उसके बाद में आपकी साइड से द वर्ल्ड आया है। आप बहुत ही ऑप्टिमिस्टिकली इस कनेक्शन को देख रहे हैं। मुझे लग रहा है कि आप, आप दोनों की एनर्जीज़ में आप ज़्यादा पॉजिटिव हैं इस कनेक्शन को लेके अभी, because यहाँ पे द वर्ल्ड दिख रहा है। द वर्ल्ड बता रहा है कि आप you know इस वाले चैप्टर को आप दोनों की लाइफ से ख़त्म करना चाहते हैं। ये जो भी अनवांटेड चीज़ें हुई हैं इस चैप्टर को आप ख़त्म करना चाहते हैं। यहाँ पे एस ऑफ वान से आप एक नए सिरे से कनेक्शन को शुरू करना चाहते हैं। आप एक स्टेबल कनेक्शन चाहते हैं और आप एक लविंग कनेक्शन चाहते हैं। तो आप इस तरीके से इस कनेक्शन को देख रहे हैं, आप अपना फ्यूचर इस पर्सन के साथ में देख रहे हैं, आप पॉजिटिव हैं, आप ऑप्टिमिस्टिक हैं। There is high chance कि आप किसी वर्गो, टॉरस या कैप्रिकॉन से डील कर रहे हो, that is कन्या राशि, वृषभ राशि और मकर राशि, या फिर हो सकता है कि आप किसी कैंसर, पाइसेस या Scorpio से डील कर रहे हो, कर्क राशि, मीन राशि। ओ Scorpio आप, आप हैं, हाँ, तो आपके पर्सन भी हो सकता है कि Scorpio हों। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन अभी हमें दिख रही है। एट द सेम टाइम ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने साइंस बोले हैं वही साइंस आपके पर्सन के हों, बट यहाँ पे ये दोनों साइंस इसीलिए आ रहे हैं क्योंकि आप स्टेबिलिटी अपनी लव लाइफ में चाहते हैं और एक लविंग कनेक्शन चाहते हैं। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्लाइटली एक ऐसा भी चांस हो कि आप किसी ऐसे पर्सन को पसंद करते हो जो इन सब एनर्जी से गुजर रहा हो, तो उस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है, फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी है, पेज ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है और द चैरियट की एनर्जी है। सिक्स ऑफ कप्स आया है यहाँ पे और फाइव ऑफ कप्स आया है यहाँ पे। ऐसा लग रहा है कि पहले भी अम, अ, इस पर्सन ने आपसे बात, पहले भी ये साइकिल्स रिपीट हो चुकी हैं जहाँ पे आप लोगों के बीच में सब कुछ अच्छा चला है, बट बीच में कुछ इश्यूज़ आए हैं, फिर चीज़ें और ज़्यादा अच्छी हुई हैं, फिर बीच में कुछ इश्यूज़ आए हैं। तो मुझे लग रहा है कि आपका कनेक्शन बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन से गुजर रहा है, because six of cups reconciliation बताता है, बट फाइव ऑफ कप्स उस रिकन्सिलिएशन से फिर से डिसअपॉइंटमेंट मिलना बताता है। तो देयर इज़ अ चांस कि आप लोगों का रिकन्सिलिएशन हुआ हो, बट फिर कुछ ऐसी प्रॉब्लम हुई हो कि फिर इस पर्सन ने डिसअपॉइंटमेंट फील किया हो। ये पर्सन ऐसा लग रहा है कि आपकी और इस पर्सन की बहुत ही पुरानी हिस्ट्री है, आप दोनों एक दूसरे को काफ़ी टाइम से जानते हैं और एक बहुत ही लविंग बॉन्ड आप दोनों के बीच में है, एक इमोशनल कनेक्शन आप दोनों के बीच में बहुत ही स्ट्रांगली एग्जिस्ट करता है। बट इस इमोशनल कनेक्शन से आपके पर्सन अभी बहुत ज़्यादा डिससेटिस्फाई दिख रहे हैं। देयर इज़ अ चांस कि यहाँ पे कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन हो या फिर कोई तीसरी चीज़ हो जो आप दोनों के कनेक्शन के बीच में आ गई हो। अभी ये पर्सन आपको पेज ऑफ पेंटिकल की एनर्जी में देखते हैं। पेज ऑफ पेंटिकल की एनर्जी में देखना मतलब कि इस पर्सन को थोड़ा बहुत होप है इस कनेक्शन में, ये थोड़े बहुत अभी भी पॉजिटिव हैं इस कनेक्शन में, बट ये होप बहुत ही ज़्यादा थोड़ी सी है, बहुत ज़्यादा नहीं है। मतलब ये पर्सन अभी इस पॉइंट पे स्टैंड कर रहा है कि जहाँ पे ये ये सोच रहा हो कि ठीक है Scorpio के साथ होना होगा तो हो जाएगा, नहीं होना होगा तो नहीं होगा, बिकॉज़ मुझे इस कनेक्शन में पहले भी बहुत सारे डिसअपॉइंटमेंट मिले हैं, बिकॉज़ मुझे इस रिलेशन में पहले भी डिसअपॉइंटमेंट्स मिले हैं, तो uh, मैं श्योर नहीं हूँ कि uh, ये चीज़ होगी या नहीं होगी आगे जाके, बट स्टिल ये आपको uh, इस कनेक्शन में या आप में अभी भी थोड़ा बहुत बिलीव रखते हैं या होप रखते हैं, क्योंकि इनके इमोशंस बहुत ही ज़्यादा आपसे अटैच्ड हैं। जो भी चीज़ अभी चल रही हो, जो भी मेंटल डिस्टेंस हो आप दोनों के बीच में या फिजिकल डिस्टेंस हो स्कॉर्पियोज, यहाँ पे एक जो इमोशनल अटैचमेंट है वो दिख रहा है आपके पर्सन का और आपका। इसका रीज़न आप दोनों के कनेक्शन की हिस्ट्री हो सकती है, जितना समय आप लोगों ने एक दूसरे के साथ बिताया है वो हो सकता है। यहाँ पे चैरियट है। चैरियट एक्चुअली इस केस में डिसीज़न मेकिंग बता रहा है कि आपके पर्सन सोच रहे हैं कि इन्हें क्या डिसीज़न लेना चाहिए, इन्हें अब क्या करना चाहिए, इनका नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, क्या इन्हें कुछ डिसीज़न लेना चाहिए या इन्हें कुछ डिसीज़न नहीं लेना चाहिए। ये बहुत सारी चीज़ें ये सोचते हुए दिख रहे हैं। ऑन द अदर हैंड आपके दिमाग में भी बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं बिकॉज़ आप इस कनेक्शन को गिव अप बिल्कुल भी नहीं करना चाहते हैं। यहाँ पे टू ऑफ टू ऑफ कप्स है। टू ऑफ कप्स आप दोनों का स्ट्रॉन्ग कनेक्शन बता रहा है स्कॉर्पियोज, और फोर ऑफ पेंटिकल बता रहा है कि इस स्ट्रॉन्ग कनेक्शन को आप गिव अप नहीं करना चाहते हैं और आपके दिमाग में पूरे तरीके से बार बार रिकन्सिलिएशन चल रहा है बिकॉज यहाँ पे जजमेंट की एनर्जी है। जजमेंट की एनर्जी बता रही है कि आप एक सेकेंड चांस चाह रहे हैं इस कनेक्शन में और ये चीज़ आपके दिमाग में बहुत ज़्यादा चल रही है कि मुझे एक मौका मिलना चाहिए बात करने का या फिर मौका मिलना चाहिए इस कनेक्शन को और ज़्यादा बेटर करने का, you know. तो आप एक मौका ढूंढ रहे हो, चांस ढूंढ रहे हो, आपको चांस चाहिए और ये चांस आपके दिमाग में बहुत ज़्यादा चल रहा है कि कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, क्या होगा, you know. और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि क्योंकि आप बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड इस पर्सन के साथ फील करते हैं, इसीलिए आप इस कनेक्शन को अभी बिल्कुल भी गिव अप नहीं कर रहे हैं scorpio. आपके दिमाग में ये चीज़ बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली है। इवन दो हमें समझ में आ रहा है कि ऊपर ऊपर से शायद से ऊपर ऊपर से आपके दिमाग में you know ऊपर से आपके दिमाग में ऐसा चल सकता है कि ठीक है कोई बात नहीं, बट अंदर से डीप डाउन आपने इस कनेक्शन को गिव अप नहीं किया है। या फिर ये आप दोनों का इमोशनल अटैचमेंट भी हो सकता है एक दूसरे के लिए इतना स्ट्रांग है कि इवन दो फिजिकली आप लोग डिस्टेंस में हो या मेंटली डिस्टेंस में हो, बट वो जो क्लोजनेस की एनर्जी है आप दोनों के बीच में वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ओके, व्हाट एल्स? यहाँ पे द फूल है। द फूल बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है आपकी रीडिंग के लिए। ओके, ये द फूल में जगल कर रहे हैं। द फूल में जगल करना मतलब कि यहाँ पे हमने चैरिट से भी देखा था कि इनके दिमाग में चल रहा है कि इन्हें क्या डिसीज़न लेना चाहिए, और यहाँ पे द फूल आया है और टू ऑफ पेंटिकल आया है। द फूल बेसिकली ये बताता है, न्यू बिगनिंग्स बताता है। द फूल ये फीलिंग्स बताता है कि मेरा मन है कि मैं इस कनेक्शन पे फिर से ट्रस्ट करूँ, मेरा मन है कि मैं इस कनेक्शन को आगे लेके जाऊँ, मेरा मन है कि मैं न्यू बिगनिंग्स करूँ। ये इनका मन एक तरफ का मन है। एक पेंटिकल इनका ये बोल रहा है <clears throat> एक पेंटिकल इनका ये बोल रहा है कि ये न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, इस कनेक्शन पे ट्रस्ट करना चाहते हैं, ये आप पे ट्रस्ट करना चाहते हैं और You know इस कनेक्शन को आगे लेके जाना चाहते हैं। बट क्योंकि यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल है तो ये जो इनके दिमाग में बातें चल रही हैं ये फिक्स नहीं है, ये आती जाती रहती हैं। You know sometime this person is very much sure कि नहीं, मुझे ट्रस्ट करना है Scorpio पे, मुझे हमारी बॉन्डिंग पे फिर से ट्रस्ट करना है, मुझे यकीन है कि इस पूरी सिचुएशन में कुछ पॉजिटिव आउटकम निकल के आ सकता है। बट the fool का सबसे बड़ा दुश्मन यहाँ पे, the fool का सबसे बड़ा ब्लॉकेज यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल है। टू ऑफ पेंटिकल बेसिकली यहाँ पे मन का इधर उधर होना बता रहा है, मन एक डिसीजन पे टिक नहीं पा रहा है या फिर मन एक डायरेक्शन में सोच नहीं पा रहा है। कई बार टू ऑफ पेंटिकल तब भी आता है जब कोई पर्सन लाइफ में बहुत सारे काम कर रहा होता है, you know उसके सर पे बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है या फिर वो अपने करियर पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा होता है, तो वो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस अपनी लव लाइफ को नहीं देता है। कई बार तब भी टू ऑफ पेंटिकल आता है। तो ये भी हो सकता है कि आपके कनेक्शन को इस पर्सन ने बैक बर्नर पे रख दिया हो और ये सोच रहे होंगे कि ये सोच रहे होंगे कि ओके एक बार मेरी लाइफ की ये चीज़ सेटल हो जाए या फिर एक बार मेरी लाइफ की ये चीज़ सेट हो जाए, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे काम है, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं अपने लव लाइफ के इश्यूज़ को फिक्स करूँ या फिर you know इस पर्सन में अपना बहुत ज़्यादा ध्यान लेके जाऊँ, एनीवेज मुझे हर्ट ही हुआ है इस कनेक्शन में। ये सब फीलिंग्स या थॉट्स इस पर्सन के हो सकते हैं और इस कारण ये अपने दिमाग में बहुत बार जगल करते हैं। बहुत बार ऐसा होता है स्कॉर्पियोस कि ये आपके बारे में सोचना छोड़ देते हैं, कई सारे दिन ये अपने ऐसे निकालते हैं जब ये आपके बारे में या कनेक्शन के बारे में नहीं सोचते हैं, because they are so busy in doing something else, ये कुछ और करने में बहुत ज़्यादा बिजी हैं। बट फिर जब चीज़ें इन्हें हिट करती हैं, जब ये अपने उस स्टेट ऑफ माइंड में आते हैं जहाँ पे ये रिलैक्स्ड हैं या फिर इनके पास बहुत ज़्यादा काम नहीं है करने को, जब ये अपने आप को डिस्ट्रैक्ट नहीं कर पा रहे हैं, उस टाइम पे इन्हें बार बार फिर से ये चीज़ हिट करती है, you know आपका कनेक्शन हिट करता है इन्हें फिर से। और फिर ऐसा होता है कि ये भी जजमेंट की एनर्जी में आ जाते हैं। तो यहाँ पे जजमेंट क्या है? जजमेंट हमने आपकी साइड से भी देखा था कि आप भी सेकंड चांसेस चाहते हैं। जजमेंट इस पर्सन की साइड से भी दिखा है कि अगेन ये पर्सन भी सेकंड चांसेस चाहता है। तो एक पॉइंट पे आके आप दोनों की फीलिंग्स या इमोशंस मैच होते हैं, बट क्योंकि फीलिंग्स और इमो इनकी फीलिंग्स और इमोशंस में कंसिस्टेंसी नहीं दिख रही है, you know लगातार वही चीज़ सोचना या उस चीज़ पे फिक्स होना ये नहीं दिख रहा है। There is a high chance Scorpios कि आपके पर्सन थोड़े से इनडिसाइसिव हो, जो अपने खुद के एक एक डिसीज़न पे टिक नहीं पाते हों, तो भी कई बार ये सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे डेविल की एनर्जी है, ओके, नाइन ऑफ कप्स है, ओके, हम्म, तो यहाँ पे फाइव ऑफ सॉर्ड्स आया है। फाइव ऑफ सॉर्ड्स आप दोनों का कॉन्फ्लिक्ट जो पहले हुआ है वो बता रहा है। और फाइव ऑफ सॉर्ड्स को प्रूव करने के लिए यहाँ पे डेविल भी आया है। डेविल बेसिकली टॉक्सिसिटी होती है या फिर थर्ड पार्टी सिचुएशन होती है। तो आप दोनों के बीच में इश्यूज आए हैं डेविल की वजह से। अब डेविल क्या हो सकता है? देखिए, डेविल थर्ड पार्टी सिचुएशन भी हो सकती है कि आपके और आपके कनेक्शन के बीच में कोई थर्ड पर्सन आ गया हो, जैसे आपके पर्सन के पेरेंट्स, फैमिली या कोई और पर्सन या उनका एक्स, या फिर थर्ड पार्टी सिचुएशन, मतलब क्योंकि ये सिचुएशन होती है थर्ड पार्टी, तो उनका काम भी हो सकता है, उनकी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हो सकती है जो बीच में आ गई हो। But in some cases devil ego clashes भी बताता है कि ईगो क्लैशेस बहुत हो रहे हैं, या फिर यहाँ पे जेल जेलसी है, थोड़ा सा कंट्रोल करना चाहता है एक पर्सन अपने पार्टनर को कि पार्टनर क्या कर रहा है, कहाँ जा रहा है, कहाँ आ रहा है। आ, कई बार ये ऑब्सेशन भी होता है, अनहेल्दी ऑब्सेशन भी होता है। तो देर आर हाई चांसेस कि इन सारी चीज़ों की वजह से भी आपके कनेक्शन में प्रॉब्लम्स आई हों, या फिर you know five of swords की एनर्जी आई हो जो कि कॉन्फ्लिक्ट बताती है। Um, यहाँ पे फायर साइन का प्रेजेंस दिख रहा है। फायर साइन फायर साइन ये साइड नोट है, ये सबके लिए नहीं होगा, बट यहाँ पे एक ऐसी एनर्जी दिख रही है कि कोई भी बैक डाउन नहीं करना चाहता है अपनी पोजीशन से। मतलब कि uh, कई बार ऐसे सिनारियोज, ये साइड नोट है, सबके लिए नहीं है, कई बार ऐसे चांसेस आए होंगे कि आप दोनों के बीच में ईगो क्लैशेस हुए हुए होंगे। ओ my God, I am fumbling, I am sorry. आपके पर्सन ने बोला होगा कि मैं सही हूँ, आपने बोला होगा कि नहीं मैं सही हूँ, तुमने गलत किया, तुमने गलत किया, this and that, you know, because king of wands की एनर्जी बहुत ही फायरी एनर्जी होती है और वो बैक डाउन नहीं करती, वो लड़ती है। और uh, जब स्पेशली जब फायर साइन नेगेटिव वाइब्रेशंस में होता है तो यहाँ पे जेलसी, ऑब्सेशन, कॉन्फ्लिक्ट्स, कौन किससे ज़्यादा बेहतर है, ईगो क्लैशेस, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं। तो देयर इज़ हाई चांस के ये चीज़ uh, हुई होगी यहाँ पे। बट यहाँ पे अगेन नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी है। जो कुछ भी आपके लड़ाई झगड़े होते हैं या जो कुछ भी इश्यूज़ आपके कनेक्शन में आते हैं, uh, ये आपके लड़ाई झगड़े, टॉक्सिसिटी या जो भी प्रॉब्लम आपके कनेक्शन में है, क्योंकि यहाँ पे इमोशनल बॉन्डिंग बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि वो मन में जो इमोशनल कनेक्शन है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसकी वजह से क्या होता है ना, इसकी वजह से वो पॉजिटिविटी जाती नहीं है आपके कनेक्शन की, चाहे कितने भी ईगो क्लैशेस हो रहे हो, चाहे कितनी भी प्रॉब्लम हो रही हो।
क्योंकि पॉजिटिविटी है आप दोनों के कनेक्शन में, क्योंकि वो एक इमोशनल टच है आप दोनों के कनेक्शन में, इसीलिए वो हमेशा एक पॉजिटिविटी या फिर एक इमोशनल कनेक्शन रहेगा ही आपके कनेक्शन में, चाहे आप लोग कितना भी एक दूसरे से दूर चले जाएं। ये चीज़ बार बार कप्स बार बार आ जाते हैं, हम कितनी भी टॉक्सि टॉक्सिसिटी नेगेटिविटी डिस्कस कर लें, कप्स बार बार आप दोनों के बीच में आ जाते हैं। मतलब ये पर्सन इमोशनली आपसे अटैच्ड है, बट मेरे ख्याल से एक पॉइंट के बाद कनेक्शन में बस इमोशनल अटैचमेंट से काम नहीं चलता है, बहुत और भी सारी प्रैक्टिकल चीज़ें होती है जिन्हें वर्कआउट करना ज़रूरी है। ओके, आप यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल से और एट ऑफ पेंटिकल से छोटे छोटे कुछ स्टेप्स ले रहे हैं अपनी लव लाइफ के लिए, जिससे कि आप फाइनली अपने डेस्टिनेशन तक पहुँच जाएं, अपने सोलमेट तक पहुँच जाएं, या फिर you know strongly आपको पता चल जाए कि आप किस पर्सन के साथ में एंड अप होने वाले हैं। ये एनर्जी या फिर ये डिज़ायर आपका बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है स्कॉर्पियोज। आप शायद ऐसे पॉइंट पे आ गए हैं जहाँ पे नो मैटर आप भी कितना इस पर्सन से अटैच्ड हो, बट आपके दिमाग में अब ये सारी चीज़ें चलने लगी हैं कि मुझे अब ये नहीं करना है, या फिर मुझे बार बार इस कियोस में नहीं पड़ना है, मुझे अब सेटल होना है लाइफ में। तो आप यहाँ पे कुछ मैनिफेस्टेशंस करते हुए दिख रहे हैं, आप अपने काम पे फोकस करते हुए दिख रहे हैं, आप अपनी पर्सनालिटी पे फोकस करते हुए दिख रहे हैं, और आप यहाँ पे कम्युनिकेशन का वेट कर रहे हैं। आप इस पर्सन के मैसेज या कॉल का वेट कर रहे हैं, because यहाँ पे eight of wands, eight of wands communication बताता है और आपकी डिज़ायर बताता है कम्युनिकेट करने की। इवन तो आप अपनी लाइफ पे फोकस कर रहे हैं, अपने काम पे फोकस कर रहे हैं, खुद पे फोकस कर रहे हैं, बट जो डिज़ायर अंदर से आपकी है कि आपकी बात हो जाए या फिर you know आपको कुछ क्लैरिटी मिले, आप वेट कर रहे हैं कम्युनिकेशन का आने का। और आप मुझे पॉजिटिव भी लग रहे हैं इन this sense कि आप चाहते हैं कि आप दोनों के बीच में कुछ कम्युनिकेशन आए, राइट। उसके बाद यहाँ पे नाइन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। और देखिए मैंने जैसे आपको बोला था कि जैसे जैसे हम आगे जाएंगे वैसे वैसे हमें और ज़्यादा डिटेल में बातें पता चलेंगी। आपके पर्सन नाइन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी में दिख रहा है। नाइन ऑफ सॉर्ड्स कई बार गिल्ट भी बताता है, हमारा हमारा ये मन भी बताता है कि हमने क्यों झगड़ा कर लिया, हमें नहीं झगड़ना था शायद से, या फिर मुझे गिल्टी फील हो रहा है, या फिर मुझे ये बात नहीं बोलनी थी Scorpio को, वो बात नहीं बोलनी थी। ओवरऑल आपकी कनेक्शन को लेके ये पर्सन टेंशन में दिख रहा है। और अगर ये पर्सन आपकी केयर नहीं करता या फिर अगर ये कनेक्शन आपके पर्सन के लिए वैल्यू नहीं रखता तो ये टेंशन इतनी ज़्यादा लेते हुए भी नहीं दिखता, बट ये टेंशन लेते हुए दिख रहे हैं। इस पर्सन को स्ट्रेस है बहुत ही ज़्यादा इस कनेक्शन का, और समहाउ uh, ये बहुत ही रेजिस्टेंस वाले मोड में दिख रहे हैं। आप कम्युनिकेशन का वेट कर रहे हैं और ये कम, ये पर्सन कम्युनिकेशन को अवॉइड कर रहा है।
क्योंकि इस पर्सन को समहाउ लग रहा है कि अगर इन्होंने आपसे बात की या फिर आपको मैसेजेस किए या कॉल किए तो फिर से झगड़े हो सकते हैं, या फिर यहाँ पे कुछ लोग इनको अटैक कर सकते हैं। इन्हें आपके कनेक्शन में, आपके साथ में आगे बढ़ने से डर लग रहा है because um, uh, इन्हें लग रहा है कि कुछ लोग हैं इनकी लाइफ में जो इस चीज़ को अपोज करेंगे या फिर आप दोनों के बीच में वापस से झगड़े होंगे। ये अपने आप को बचा के रखने की कोशिश कर रहे हैं आपसे बात ना करके। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस है, ये बात नहीं कर रहे। यस, इनके दिमाग में आ रहा है कि अगर मैंने बात करी Scorpio से तो और फिर प्रॉब्लम्स आगे क्रिएट होंगी, तो ये अपने आप को बचा के रखने की कोशिश कर रहे हैं। स्ट्रेंज, और यस, इन्होंने अपनी सारी सॉर्ट्स को डाउन कर दिया है। देखिए, देयर वाज अ टाइम कि ये पर्सन आपसे लड़ रहा था, आप दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो रहे थे, लड़ाई झगड़े हो रहे थे। इस पर्सन ने अपनी सॉर्ट्स को डाउन कर दिया है, मतलब कि इन्हें आप कोई बहस नहीं करनी है, कोई बात नहीं करनी है, कोई लड़ाई नहीं करनी है और कोई एक्शन भी नहीं लेना है। Four of swords no action zone भी होता है, प्लस लड़ाई के बाद वाली हीलिंग भी होती है। Um, ये वैसी एनर्जी है कि हमने किसी से बहुत लड़ लिया, लड़ लिया, बहुत लड़ लिया और हमारी एनर्जी एग्जॉस्ट हो गई है और हम अब किसी से भी बात नहीं करना चाहते हैं, you know, हम अकेले रहना चाहते हैं, हम शांत रहना चाहते हैं, थोड़ा खुद को हील करना चाहते हैं। ये वो वाली एनर्जी है। तो ये पर्सन खुद को बहुत ज़्यादा गार्ड करके रख रहा है, अपने पीस ऑफ माइंड को गार्ड करके रख रहा है। एंड सी, मैं आपको यहाँ पे एनर्जीज बता रही हूँ, मैं बिल्कुल आपको ये नहीं बोल रही हूँ कि आप गलत हो या ये पर्सन गलत है। मुझे बस एनर्जी बताने दीजिए, because आप सबकी सिचुएशन एक जैसी नहीं होगी। तो जो मैं बातें बोल रही हूँ उसको आपको अपने पर्सपेक्टिव से देखना पड़ेगा, because कई बार आप लोग डिफेंसिव हो जाते हैं कि आप इस पर्सन के बारे में ऐसा बोल रहे हो कि वो परेशान है। मतलब मैं बस आपको एनर्जी बता रही हूँ Scorpio, मैं हमेशा आपकी टीम में रहूँगी, मैं हमेशा आपकी साइड हूँ, ओके। बट, um, यहाँ पे दिख रहा है फोर ऑफ सॉर्ट्स से कि यस, ये पर्सन ने अपने सॉर्ट्स को डाउन कर दिया है, थोड़ा पीसफुल रहना चाहते हैं लाइफ में, थोड़ा शांति में रहना चाहते हैं, ड्रामा क्रिएट नहीं करना चाहते। इन्हें ड्रामा से डर लग रहा है अभी और इन्हें लड़ाई झगड़े से डर लग रहा है, ओके। उसके बाद यहाँ पे फोर ऑफ पेंटिकल है। फोर ऑफ पेंटिकल बहुत ज़्यादा मेमोरीज़ में रहना बता रहा है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा बातों को पकड़ के रखना। अब देखो, देखिए फोर ऑफ पेंटिकल ना यहाँ पे क्या बता रहा है कि इस पर्सन ने बातें पकड़ के रख ली हैं, ठीक है। अब बातें पकड़ के रखना मतलब क्या होता है, अच्छी भी बातें हो सकती है, बुरी भी बातें हो सकती है। आपने कुछ लड़ाई में इनसे कुछ बोल दिया तो इस पर्सन ने उस बात को पकड़ के रख लिया, आपने कुछ इनके साथ किया तो हो सकता है उसने इस पर्सन ने उस बात को पकड़ के रख लिया, रख दिया कि ये किया था Scorpio ने मेरे साथ, ऐसे गलत किया था Scorpio ने मेरे साथ, you know, तो ये सब चीज़ें भी हो सकती हैं। बट ये पर्सन कॉन्स्टेंटली, अगर मैं इस पर्सन की एनर्जीज़ को देखूँ तो एक चीज़ हमें क्लियर दिखती कि पर्सन ना खुद को बचाने की कोशिश कर रहा है। या तो बहुत ही हाई चांसेस ये हो सकता है कि आप दोनों के कनेक्शन में कोई मेजर थर्ड पार्टी सिचुएशन हो, मेजर किसी इंसान का इंटरफेरेंस हो, तो um, इस पर्सन को लग रहा हो कि अगर मैंने Scorpio के साथ कुछ किया तो वो पर्सन मुझे स्नैप ना करे, you know, एक ये भी चीज़ हो सकती है। फॉर से इसका क्लासिक एग्जाम्पल ये है कि if you like this person और इस पर्सन के पेरेंट्स आपके अगेंस्ट हैं, तो इस पर्सन को ये डर लग रहा हो कि अगर मैंने बात की तो you know मेरे पेरेंट्स मुझ पर स्नैप ना कर दें। तो एक ये भी साइड नोट है, I am sure ये सबके लिए नहीं होगा, बट येस ये एनर्जी एग्जिस्ट करती है। उसके बाद यहाँ पे the Sun की एनर्जी है, the hermit. आप अपने अच्छे दिन इस पर्सन के साथ में याद कर रहे हैं, आप याद कर रहे हैं जब आप खुश थे, जब आप दोनों के बीच में चीज़ें अच्छी थीं, और अभी थोड़ा सा आप कोल्ड, अकेलापन और आइसोलेटेड फील कर रहे हैं Scorpio. अब मैं थोड़े से फ्यूचर के लिए कार्ड लेना चाहती हूँ कि फ्यूचर क्या होल्ड करता है आप दोनों के लिए। The devil, I am sorry, ये फ्यूचर हम तीस दिन बाद की एनर्जी देख रहे हैं। मैंने ये इंटेंशन रखा है कि आज से एक डेढ़ महीने बाद क्या होगा। तो यहाँ पे डेविल एनर्जी है और यहाँ पे सेवन ऑफ सॉर्ड्स है। अभी भी थोड़ी सी डेविल एनर्जी यहाँ पे एग्जिस्ट कर रही है फ्यूचर में, जो डेविल एनर्जी यहाँ पे एग्जिस्ट कर रही थी, तो जो टॉक्सिसिटी थी, जो चीज़ें आ, हुई थी, वो चीज़ें अभी भी एग्जिस्ट कर रही हैं फ्यूचर में। इवन दो यहाँ पे पेज ऑफ कप्स की एनर्जी है और सेवन ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है, ऐसा लग रहा है कि आपकी पर्सन ट्राई करेंगे थोड़ा सा चीज़ों को ठीक करने का। एक छोटा सा इनिशिएशन यहाँ पे ज़रूर ले सकते हैं पेज ऑफ कप्स से, because page of cups छोटे छोटे स्टेप्स बताता है। एक ऐसा पॉइंट आ रहा है आप दोनों के बीच में जहाँ पे अगर ज़्यादा दिन आप दोनों के बीच में डिस्टेंस रहा ना, तो चीज़ें आपके पर्सन की क्यूरोसिटी आपके लिए वापस से रीकिंडल हो सकती है। <laughs> ओह my God, मतलब कि अगर आपने दस पंद्रह दिन, एक महीना, तीन महीना अगर इस पर्सन और आपके बीच में बात नहीं हो रही है, तो एक टाइम आएगा आपके पर्सन की लाइफ में जब वो पेज ऑफ कप्स की एनर्जी में आएंगे, जब वो वापस से आप में इंटरेस्ट लेने लग जाएंगे और वापस से जानने की कोशिश करेंगे कि आप क्या कर रहे हैं, आप कहाँ जा रहे हैं, आप इनके लिए क्या फील कर रहे हैं। तो अगर आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं तो फॉर श्योर ये पर्सन आप में वापस से इंटरेस्ट लेगा, because इस पर्सन को पुराने दिन याद आ रहे हैं। सेवन ऑफ पेंटिकल है यहाँ पे, तो इस पर्सन को हो सकता है पुराने दिन याद आए, आपको पुराने दिन याद आए, बट do remember कि डेविल अभी भी एग्जिस्ट कर रहा है।
और सेवन ऑफ कप्स अभी भी एग्जिस्ट कर रहा है। सेवन ऑफ कप्स मतलब कन्फ्यूजन्स होते हैं। तो इवन दो इस पर्सन को इंटरेस्ट आ रहा है आप में, अगर किसी पर्सन को आप में इंटरेस्ट आ रहा है डजेंट मीन कि वो आपके साथ में ज़िंदगी बिताना चाहता है। बट, um, यस, यहाँ पे एस ऑफ कप्स की भी एनर्जी, तो कन्फ्यूजन है कि एस ऑफ कप्स में रहें या फिर कहाँ रहें, रिलेशन वापस से शुरू कर दें नहीं कर दें। पर्सन बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज है और, um, I don't know exactly कि आप लोगों के बीच में क्या हुआ है, बट मैंने कोशिश की है कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे दूं। आपके पर्सन को फ्यूचर में पुरानी अच्छी चीज़ें याद आ रही हैं जिसकी वजह से इनका इंटरेस्ट वापस से आप में जाग रहा है, पर ये इंसान वापस से कंफ्यूज भी है। और यहाँ पे एस ऑफ कप्स की एनर्जी है, मतलब कि yes there is a chance कि ये पर्सन आपको you know चीज़ें ठीक करने के लिए इनिशिएट करे, um, आपके टुवर्ड्स कोई इनिशिएशन ले। There is high chances. Bottom of the deck में थ्री ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है। थ्री ऑफ पेंटिकल की एनर्जी वापस से चीज़ों को शुरू करने की कोशिश करना बताता है। तो अब आप शुरू कर रहे हैं या फिर आपके पर्सन शुरू कर रहे हैं, I don't know, but, uh, कोई यहाँ पे वापस से शुरुआत करने की कोशिश करेगा। But at the same time यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट और डिससेटिस्फैक्शन, वॉकिंग अवे और four of swords. No, this is not very good Scorpios. अगर, um, आपने डिसाइड किया है, क्योंकि यहाँ पे मैंने डेविल दिख-, देखा है दो दो बार, तो अगर आपने डिसाइड किया है, आप ऑलरेडी डिसाइड कर चुके हैं कि आपको इस पर्सन से मूव ऑन कर लेना चाहिए, because I don't know future क्या होगा, तो आप सही कर रहे हैं, ओके। और, um, um, जितने भी लोगों ने डिसाइड नहीं किया है उनको मैं नहीं चाहती कि टैरो रीडिंग आपके डिसीज़न को इन्फ्लुएंस करे बिल्कुल भी, बिकॉज टैरो रीडिंग हम, आ, सिचुएशन की एनालिसिस के लिए देखते हैं। आपके डिसीजंस हंड्रेड परसेंट टैरो रीडिंग पे बेस्ड नहीं होने चाहिए, स्पेशली जब आप, आ, जर्नल, जर्न-, जनरल रीडिंग देख रहे हैं तो ओ माय गॉड, बिकॉज यहाँ पे ना कुछ डिसअपॉइंटमेंट, ये कोशिश है, कोशिश है वापस से रीबिल्ड करने की कोशिश, बट वो कोशिश अपने साथ इन तीनों एनर्जीज़ को लेके आ रही है, जहाँ पे एक वॉकिंग अवे की एनर्जी है, फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी है, फोर ऑफ कप्स की एनर्जी है। ऐसा लग रहा है कि कोशिश तो कर रहे हैं वापस चीज़ें शुरू करने की, बट वो अब मज़ा नहीं आ रहा है, वो कनेक्शन वापस से फील नहीं हो रहा है, वो फीलिंग वापस से नहीं आ रही है। हम्म, अभी मैं देखती हूँ कि यूनिवर्स के मैसेजेस क्या हैं आपके लिए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि यहाँ पे कौन-कौन से साइंस हैं, और हम फिर अल्फ़ाबेट्स भी देखेंगे जिससे हमको फर्दर कंफर्मेशन मिल सके कि ये मैसेजेस आपके लिए थे। Romance, okay, ask your angels.
Within the next few months. Okay, आपकी लाइफ में कुछ रोमांस आते हुए दिख रहा है Scorpio. I don't know इस पर्सन से रोमांस आ रहा है या फिर कहाँ से आ रहा है, बट, uh, कुछ रोमांस यहाँ पे आते हुए दिख रहा है। आस्क योर एंजल्स, अपने एंजल्स से पूछें, गाइडेंस लें। अगर आप गाइडेंस मांगेंगे तो किसी ना किसी फॉर्म में आपको गाइडेंस ज़रूर मिलेगा। तो पहले तो अपना इंटेंशन पुट करें यूनिवर्स में कि मुझे जानना है, कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मुझे क्या करना है, you know. Within the next few months, अगले कुछ, अ, महीनों में आपको हंड्रेड परसेंट क्लैरिटी मिल जाएगी कि इस कनेक्शन में क्या होने वाला है। अगर आप कंफ्यूजन में अभी स्टैंड कर रहे हैं तो आपकी रीडिंग की एनर्जीज देख के या फिर वाइब्रेशन देख के मुझे इतना समझ में आया है कि आप में से कुछ लोग ऑलरेडी मूव ऑन कर चुके हैं इस कनेक्शन से। बट यस, टेक एक्शन। अपनी लाइफ को, अपनी लव लाइफ में अगर आप स्टक हैं तो निकलने के लिए कुछ कुछ एक्शन लीजिए, मैनिफेस्टेशन करिए और you know everything. आप हर रीडिंग दे, देखते हैं, आपको पता है कि मैं क्या बोलना <laughs> चाहती हूँ। तो, um, यस, अब यहाँ पे कौन-कौन से साइंस हैं, let's see. यहाँ पे कैप्रिकॉन शुरू से ही बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहे हैं, मकर राशि, और यहाँ पे स्टार्टिंग से Scorpio भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहे हैं, तो देयर इज़ हाई चांसेस कि आपके पर्सन भी Scorpio हों। यहाँ पे वर्गो की एनर्जी स्ट्रॉन्ग दिख रही है, कन्या राशि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है। उसके बाद हमने यहाँ पे कप्स बहुत ज़्यादा देखे हैं, तो यहाँ पे कैंसर, पाइसेस और Scorpio की एनर्जी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, that is, uh, कर्क राशि, मीन राशि और वृषभ राशि। उसके बाद यहाँ पे, यहाँ पे जेमिनाई, लिब्रा और एक्वेरियस की एनर्जी भी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो यहाँ पे मिथुन राशि है, तुला राशि है और कुंभ राशि है। ओके, अभी अल्फ़ाबेट्स देखते हैं। इस रीडिंग से कोई भी वैल्यू मिली हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because मैं, मैं थोड़ी सी कंफ्यूज हूँ कि मुझे ये रीडिंग्स आगे लेके जानी है या नहीं जानी है। स्कॉर्पियोज, आपको चाहिए या नहीं चाहिए ये रीडिंग्स मुझे नहीं पता है। मुझे बस बहुत सारे कमेंट्स आए थे, बहुत सारे तो नहीं पर कुछ कमेंट्स आए थे और मुझे लगा कि इस सीरीज़ को वापस से शुरू करना है शायद। बट ये एक रिव्यू का मंथ रहेगा कि अगर आप लोगों को चाहिए होगी तो ही हम नेक्स्ट टाइम करेंगे। We have the letter I and C and O and O and N and E and M and R and I F A T J E and X. तो ये सारे लेटर्स हैं मेरे प्यारे Scorpios. Take good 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 care of yourself and I will see you next time. Bye.